नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। ये चुनाव का सीजन है, चुनाव का मौसम है और haryana के अंदर विधानसभा चुनाव है। जितना छोटा चुनाव माना जाता है, समझा जाता है कि उसकी उतनी ही क्यूरियोसिटी, यानी कि उतनी उसमें रोचकता होती है, लोगों का उसमें इंटरेस्ट होता है। और चाहे वो राजनीति करने वाले लोग हों, राजनीति कराने वाले लोग हों या राजनीति में रुचि रखने वाले लोग हों, केवल इतना ही नहीं, वो लोग भी चाहे वो गृहिणी हों, चाहे वो नौकरी पेशा लोग हों और चाहे वो लोग हों जिनको राजनीति से कोई मतलब ना हो, लेकिन सबकी नज़र रहती है कि आखिर हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, हमारे क्षेत्र में किसको टिकट मिल रहा है, किसका कट रहा है। और नेताओं के लिए माने तो ये जो चुनाव का मौसम होता है, एक संकट का मौसम भी होता है। संकट होता है उनके सामने टिकट का, कि अगर टिकट मिलेगी तो क्या होगा, सामने टिकट किसको मिलेगी तो उसमें क्या होगा, और अगर भैया उनकी कट जाएगी तो क्या होगा। मैं आपको ध्यान दिलाऊं, 2019 का विधानसभा चुनाव, इसी फरीदाबाद के अंदर जो फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र में 9 विधानसभा सीटें हैं, इसी फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र के अंदर बड़े-बड़े दिग्गजों की टिकटें कटी थी। वो दिग्गज थे vipul goel। Vipul goel कैंडिडेट थे उस समय, फरीदाबाद 89 के विधायक थे, लेकिन उनका टिकट कट गया था, उद्योग मंत्री थे haryana सरकार के। दूसरा टिकट कटा था यहाँ पर फरीदाबाद के अंदर ही पृथला विधानसभा से नैनपाल रावत का, भारतीय जनता पार्टी से ही। और नैनपाल रावत उस चुनाव में आज़ाद खड़े हो गए थे और vipul goel उस चुनाव में मैदान में नहीं थे। इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा vipul goel के बारे में कि जिन्हें 2019 में टिकट नहीं मिला, जिनकी टिकट का संकट बन गया, इस चुनाव में उनकी टिकट कहां तक है। 2019 के चुनाव में टिकट खोने वाले vipul goel क्या इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का टिकट प्राप्त कर सकेंगे? क्या उनको भाजपा का टिकट मिलेगा? और मिलेगा तो कौन सी विधानसभा सीट से? राजनीतिक सूत्र ये बताते हैं, राजनीतिक हवाएं कुछ ऐसी हैं जिसमें ये पता चल रहा है कि vipul goel का टिकट के लिए नाम तो है, लेकिन जो उनकी फेवरेट सीट है फरीदाबाद 89, उसके साथ दूसरी और जुड़ गई है, वो है बल्लभगढ़। चर्चाएं हैं कि उनको फरीदाबाद 89 और बल्लभगढ़ दो विधानसभाओं के लिए भारतीय जनता पार्टी कंसीडर कर रही है। हालांकि बात तो अच्छी होनी चाहिए, उनके लिए खुशी की बात होनी चाहिए कि वो दो जगह कंसीडर हैं, लेकिन दूसरी चर्चा ये है कि vipul goel येन केन प्रकरण किसी प्रकार से फरीदाबाद का टिकट चाहते हैं। फरीदाबाद के लिए संकट जो उनके लिए टिकट का फिर से है, वो संकट ये है कि नंबर एक तो यहाँ पर नरेंद्र गुप्ता विधायक बन गए। जब vipul goel का टिकट कटा और vipul goel के टिकट पर जब नरेंद्र गुप्ता को टिकट मिला, तो फिर यहाँ से चुनाव नरेंद्र गुप्ता भी जीत गए। नरेंद्र गुप्ता का मार्जिन भी अच्छा रहा। और तीसरा संकट उनके लिए ये है, एक तो उनका टिकट कटना, यानी कि वो मेन स्ट्रीम से बाहर हुए 2019 में। दूसरा संकट ये होना कि 2019 के चुनाव में उनके स्थान पर जिनको टिकट मिला वो भी मेजोरिटी में चुनाव जीते। और तीसरा संकट ये कि यहाँ पर एक कैंडिडेट अब एंट्री नई और हो चुकी है, यानी कि vipul goel और नरेंद्र गुप्ता के बीच में जो तीसरी एंट्री है वो है अजय गौड़ की। अगर प्रभावशाली के रूप में देखें तो तीनों नेताओं में से एक भी नेता ऐसा नहीं है जिसका प्रभाव कम हो। अगर मैं आपसे बात करता हूं पहले vipul goel की, जो 2014 के विधायक थे, तो vipul goel भारतीय जनता पार्टी के अंदर मेन स्ट्रीम के नेताओं में उनकी अपनी पकड़ है। एक दौर वो था जब कृष्णपाल गुर्जर और vipul goel दोनों ऐसे दोस्त थे, ऐसे सखा थे कि जिसके बीच में कोई दरार दिखाई नहीं पड़ती थी। और जब इनकी दोस्ती टूटी तो ऐसी टूटी कि फिर उसके बाद जुड़ने का नाम नहीं हुआ। यानी कि vipul goel के लिए जहां भारतीय जनता पार्टी के आला नेता उनकी तरफ हैं, बड़े नेताओं में उनका नाम है, लेकिन दूसरी तरफ ये आ जाता है कि कृष्णपाल गुर्जर और haryana का जो नेतृत्व है वहां पर vipul goel की पैरवी करने वाले लोग कम हो गए। अब अगर दूसरा नाम लें तो नरेंद्र गुप्ता। नरेंद्र गुप्ता की फेवर की जो चीज़ है वो ये है कि 2019 के चुनाव में वो विधायक बन गए। नरेंद्र गुप्ता भारतीय जनता पार्टी के कैडर बेस्ड नेता कार्यकर्ता भी हैं, आरएसएस में उनकी पकड़ भी है। लेकिन जो उनकी नेगेटिविटी जा रही है, जो उनके लिए नकारात्मक बात है, वो ये है कि मैसेज ये चला हुआ है कि नरेंद्र गुप्ता की पब्लिक डीलिंग अच्छी नहीं रही, और इसलिए ये बात कही गई कि नरेंद्र गुप्ता के लिए संकट। अगर बात आ जाती है अजय गौड़ की, तो अजय गौड़ की फेवर की चीज़ ये है कि उनकी फेवर में कृष्णपाल गुर्जर हैं, उनकी फेवर में मनोहर लाल है, उनकी फेवर में समीकरण भी हैं। 2014 में अजय गौड़ कैंडिडेट होने की तैयारी में थे इसी फरीदाबाद 89 से, लेकिन जो कृष्णपाल की दोस्ती का फ़ायदा मिला था vipul goel को और टिकट मिल गया था vipul goel को। अब इस चुनाव के अंदर राजनीतिक सूत्र बताते हैं कि कृष्णपाल गुर्जर भी चाहते हैं कि अजय गौड़ का वो वाला जो उनके साथ में एक तरह से जब किसी का टिकट कटता है ना दोस्तों, तो माना जाता है कि उनके साथ में अन्याय हो गया, जिनको मिला हुआ हो, जिनकी बात चल रही हो और एंड टाइम पे कट जाए तो फिर ये कहा जाता है। और अजय गौड़ की जो उनकी फेवर में जाता है वो सिंपैथी है इस बात की कि इनको टिकट मिलते मिलते कट गया था। अजय गौड़ को टिकट तो कटा था, लेकिन वो पॉलिटिकल सिनेरियो में बने रहे थे मुख्यमंत्री मनोहर लाल के राजनीतिक सचिव के रूप में। और फिर वो दौर आया कि जब उन्होंने पोस्ट छोड़ करके आए और फील्ड में आ गए चुनाव लड़ने के लिए लगभग 2 साल पहले, ये उनकी फेवर के। तो अजय गौड़ के विरोध में ये आ जाता है कि अग्रवाल सीट माना गया है इसको, फरीदाबाद को। अब मैं आ रहा हूं वापस आपके पास vipul goel के साथ में कि अगर vipul goel को फरीदाबाद के अंदर टिकट भारतीय जनता पार्टी का नहीं मिलता तो क्या?
अगर आप फरीदाबाद 89 के एरियाज़ में जाएं, जहां जहां लगता है, या फिर फरीदाबाद की मेन सड़कें, इस समय आपको vipul goel के बोर्ड लगे हुए दिखाई दे जाएंगे, फ्लैक्स बोर्ड उनके टंगे दिखाई दे जाएंगे, जिसके अंदर उनकी दावेदारी है फरीदाबाद 89 के लिए। और जो मैं आपको कह रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की जो पिछले दिनों बैठकें हुई, उनके अंदर बल्लभगढ़ से भी नाम गया, लेकिन राजनीतिक हवाएं ये कहती हैं कि बल्लभगढ़ के लिए vipul goel तैयार नहीं है, बल्लभगढ़ की टिकट vipul goel नहीं चाहते। और राजनीतिक सूत्र तो ये भी बता रहे हैं कि vipul goel ने भारतीय जनता पार्टी के आला नेताओं को एक संदेश भी दिया है, एक बात भी कही है कि उनको कंसीडर फरीदाबाद 89 पर ही किया जाए। और कुछ राजनीति में इंटरेस्ट रखने वाले लोग तो ये भी बताते हैं कि vipul goel अब की बार फरीदाबाद से चुनाव लड़ेंगे, फरीदाबाद 89 से। अब बात यह आ जाती है कि अगर टिकट नहीं, अगर टिकट का संकट, जो मैंने आपसे शुरू की थी बात, अगर टिकट का संकट बनता है तो क्या? और ये सवाल हम आपके साथ छोड़ रहे हैं कि अगर vipul goel फरीदाबाद 89 में चुनाव लड़ने का मन बनाए हैं या उनका इरादा 89 से चुनाव लड़ने का है, अगर भारतीय जनता पार्टी उनको टिकट नहीं देती तो क्या vipul goel निर्दलीय चुनाव मैदान में हो सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं कि क्या vipul goel फरीदाबाद 89 से भारतीय जनता पार्टी का टिकट लेने में कामयाब हो पाएंगे, और अगर उनको भारतीय जनता पार्टी का टिकट नहीं मिला तो क्या फिर वे निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में मैदान में दिख सकते हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।